हेलो गाइज माइने में इस एजी और वाचिंग रेसल एजी तो गाइज जैसे कि हम लोग ने रॉक के रीसेंट एपिसोड में देखा था कि तभी मैच चल रहा था में एमेंड में बिट्विन वर्ल्ड हपी विच चैंपिंशिप तभी हम दोग ने देखा कि जो की वीर महान है उन्होंने सेट रॉल्लेंज को ब्रीफ केस से मारा और वो चीज का फाइडा उठने को फिर देखा जिन्टा मालगें फिर भी वो मैच नहीं जीट पा है तो क्या हमको इंडा कमिंग फ्यूचर अभी वीर महान वर्सेज सेथ रॉल्लेंज का मैच देख सकता है वीर महान ने तभी 2 साल पहले वीर महान को वापस से एक पूछ दे सकते और क्या पॉसिबली वह सेट फ्रीकिन रॉल्लेंज को भी वर्ल्लेंज के लिए चैलेंज करते वह देख सकते है चांसेज अच्छे खास है कि वीर महान वर्ल्लेंज के लिए चैलेंज करते हैं कि आपको पता है कि सेट अभी फिल रहा है किसको भी वर्ल्ल टाइडल मैच दे रहा है जो उनकी चैलेंज करते हैं उनको आपको पता है मोस्ट प्रॉबली रसल मीना 40 में खतम होने वाली है इसलिए वो उसको एक अच्छे लेवल तक लेके जाने को देख रहे है इसलिए पॉसबील चैंचे लीए विर महान वहीर महान सेट फृकिन रॉल्लेंज का मैच सकता है मैच में वीर महान वहल्ल हवीवेड चैंपिन मनेंगा जो कि सेट फृकिन रॉलेंज भो ही हमको उनकी चैंबिशिफ रीटेंग करते पर डिखने वाले और वामरा अदर अदर रीजन्स की क्यो डॉलोली वीर महांग को वर्ल एपेश एमेशे मैंच दे सकती है देशे हमनोंने देखा कि जिसी जिंदरमाल जो कि इंडिया के स्टार है तभी उनको इस मैंच मिलता है से टोलस कर फोर वर्ल टाइडल तो ये वीडियो को कीजिए लाइक और गैशे हमारे चैनल को भी सब्सक्राइच कीजिए और बेल आइकन को भी डबाए जिसके वज़ेशे आपको हमारे चैनल के रिलेते सब अपडेक्स सबसे पहले मिलें